हेलो फ्रेंड्स वेलकन मैं चैनल स्टडी स्मार्टली तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आयो तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए और आगे वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर दिजिएगा तो फ्रेंड्स मैं आज आपको एक्टिव पैसिव वॉइस के इंपोर्टेंट और कहूं तो एक्जाम्पल्स बहुत सारी कराऊंगा इस छोटी सी वीडियो देखने के बाद आपको एक्टिव और पैसिव वॉइस में कोई डाउट नहीं होगा ये मेरी वीडियो की पार्ट वन है इस टॉपिक की पार्ट वन वीडियो है इसे देखने के बाद इस टॉपिक पे आपको कोई डाउट नहीं होगा आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा तो आज हम जो बात करेंगे वो हम present indefinite tense के बारे हम बात करेंगे बहुत important है छोटी सी वीडियो है पूरा देखिए फिर आपको अच्छे समझ में आएगा चलिए first है he helps me तो यह active है passive में करेंगे I am helped by him he का him हो गया me का I हो गया opposite they play cricket cricket is played by them जो object होता है वो subject बन जाता है subject होता है object बन जाता है he does not fly kites passive में kites are not flown by him difference देखिए अप इसमें fourth I do not teach her passive में she is not taught by me her का she हो गया इहां पर I का me हो गया you do not cheat me passive I am not cheated by you sixth who is disturbing her passive में by whom is she disturbed हू का by whom हो गया do you scold me passive am I scolded by you आप इसे समझने की कोशिस किज़े समझ में आजागा does she eat mangoes passive are mangoes eaten by her does he buy a book passive is a book bought by him when do you see films passive when are films seen by you why does he abuse me passive why am I abused by him is she not helping you passive are you not being helped by her आप ऐसे से एग्जाम्पल और ही बना सकते हैं अपने माइं में how does she make coffee passive how is coffee made by her which frogs do you like passive which sorry याँ पे which frogs are liked by you सॉरी फर मिस्टेक हूं डू यू कर्स पैसिब हूं इज कर्स बाइ यू फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए इस वीडियो के एक बर और देखिए तब आपको अच्छे समझ माइगा और समझने की कोसिस किजिए थैंक यू